नमस्कार किसान साथियों, आज का वीडियो कुछ खास होने वाला है। इस वीडियो को प्रत्येक किसान को देखना चाहिए, क्योंकि आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं जो आप पेस्टिसाइड लेते हैं, जो आप दवाएं अपने खेतों में छिड़काव करते हैं, इनके बारे में आप कैसे पता करेंगे कौन सी दवा है, क्या है। दोस्तों, ये जो दवाएं होती हैं इन पर अलग-अलग प्रकार के रंग आपको देखने को मिलते हैं। ये रंग क्या कहता है और इस रंग की पहचान से आप क्या समझ सकते हैं, किस रंग की क्या पहचान होती है, और ये रंग आपको एक अलग नज़रिया बताता है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सा रंग किसके लिए होता है और तभी आप अपनी दवाओं को अपनी फसल में डालें। कीटनाशकों की बात की जाए तो जो भी हम कीटनाशक लेते हैं या कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं, उसके पैकेट के पीछे या उसकी बोतल के पीछे कुछ कलर दिखाई देते हैं, जिसमें मुख्य कलर होते हैं लाल, पीला, हरा। जो लाल, पीला, हरा होता है और साथ ही साथ नीला रंग होता है, इनके अलग-अलग मायने होते हैं और अलग-अलग कार्य करने की पद्धति होती है। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप समझ सकते हैं। अगर आपकी बोतल के पीछे लाल रंग दिखाई दे रहा है तो जहर की तेज़ी नापने वाले स्केल को सबसे तेज़ी से बताया जाता है, जिसमें अगर आप कोई भी कीटनाशक लेते हैं तो अक्सर तर उसमें आपको जहर का जो सिस्टमेटिक वो मिला होता है, इसी कारण उसके पीछे लाल का सिंबल लगाया जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि जो कीटनाशक है वो तेज़ रसायनों की कैटेगरी में आती है, काफ़ी फास्ट काम करेगी, कीटनाशक है तो आप लाल से समझ सकते हैं। पीले रंग की बात की जाए तो यह पीला रंग जहर की तेज़ी नापने वाले स्केल के दूसरे स्तर पर दर्शाता है कि अगर आप पीले रंग वाली ले रहे हैं तो दूसरे नंबर पर, यानी लाल से कुछ मध्यम, इसमें भी पॉइजन होता है और इसकी मात्रा कुछ कम होती है। तो आप इस तरह से समझ सकते हैं कि अगर पीले रंग का है तो इसमें जो पॉइजन है, जो जहर की मात्रा है वो कम है और लाल में अधिक है। तीसरे नंबर पर बात करते हैं नीले रंग की, तो जिस कीटनाशक के पैकेट के पीछे नीला रंग होता है यह मध्यम वर्ग को दर्शाता है कि जो जहर है वो मध्यम वर्गीय है, बहुत ज़्यादा असरकारक नहीं है, मध्यम वर्गीय है। यह पैकेटों पर लिखा भी होता है कि आप इसमें पॉइजन कितनी मात्रा में दिया होता है, तो उसको भी आप देखकर समझ सकते हैं। फिलहाल जितनी भी मैंने आपको बताई, लाल, पीला और नीला, ये तीनों कीटनाशक जो होती हैं ये इसमें जहर होता है और सबसे ज़्यादा होता है लाल में, फिर पीला में होता है और फिर सबसे कम अगर बात की जाए तो नीले में होता है। इसके बाद जो हरा रंग होता है, हरा रंग भी कुछ दर्शाता है। हरे रंग वाले पैकेट में कम तेज़ी वाले कीटनाशक या रसायन की बहुत ही कम मात्रा होती है। अगर हरा रंग दिखाई दे रहा है तो उससे आपको बहुत कम खतरा है, छिड़काव कर रहे हो कोई भी दिक्कत आपको कम से कम आने की संभावना है। फिलहाल आप ज़रूरी सावधानी ज़रूर बरतें और जो तेज़ प्रभाव वाली है, जैसे लाल है, पीला है, तो उसमें आपको बहुत ही सतर्कता से छिड़काव करना चाहिए। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये जानकारी समझ में आई होगी, आपको ये इंटरेस्टिंग जानकारी लगी होगी, ये जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने सारे मित्रों में शेयर करें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मुझे फॉलो भी जरूर करें। धन्यवाद।